हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं ज्योति शर्मा आपका स्वागत करती हूं हमारे APC Academy के यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जाम्स में। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? Option A Samir V Kamat, option B Rajiv Kumar, option C Gyanesh Kumar, option D Sukhbir Sandhu. तो हमारा करेक्ट आंसर है राजीव कुमार। बात करेंगे मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो वर्तमान में 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई है? 25 जनवरी 1950 को, जिसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। वहीं दो अन्य मुख्य चुनाव आयुक्त किए गए हैं, पहले हैं सुखबीर संधू, दूसरे हैं ज्ञानेश कुमार। 25 जनवरी को ही वोटर्स डे मनाया जाता है क्योंकि इस दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। बात करें हमारे प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो वो है सुकुमार सेन। आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, हमारी academy HP TET crash course start करने जा रही है, मॉर्निंग और इवनिंग बैचेस जो स्टार्ट हो रहे हैं 29 अप्रैल से, और साथ ही साथ कुछ जर्नल बैचेस को भी स्टार्ट करने जा रही है, जैसे HP police, HP patwari, clerk, JOA, JVT entrance exam. जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला समाचार पत्र बंगाल गजट कब प्रकाशित हुआ? 1780, 1775, 1765 या 1748? तो हमारा करेक्ट आंसर है 1780। भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा है? बंगाल गजट। ये इंग्लिश भाषा में प्रकाशित पहला न्यूज़पेपर है जो 1780 में कोलकाता में प्रकाशित हुआ, जिसके संपादक थे जेम्स हिकी। वहीं बात करें कि हिंदी भाषा में प्रकाशित पहला साप्ताहिक न्यूज़पेपर कौन सा है? उदंत मार्तंडेय, जो कब प्रकाशित हुआ? 30 मई 1826 को। किसने प्रकाशित, किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? तो ये कोलकाता में प्रकाशित हुआ पंडित जुगल प्रकाश शुक्ला द्वारा। और 30 मई को ही हम क्या मनाते हैं? हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाते हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब से मनाया जा रहा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो की स्थापना कब हुई? Option A 1949, option B 1945, option C 1991, option D 1954। तो हमारा करेक्ट आंसर है 1949। बात करेंगे नाटो की, तो नाटो एक अंतर्राष्ट्रीय सैन्य गठबंधन है जिसमें 32 देश शामिल हैं। यह यूरोप और उत्तरी अमेरिका के देशों का संगठन है। नाटो की स्थापना 4 अप्रैल 1949 को ही। नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। 2020 में मैसेडोनिया नाटो का तीसवां सदस्य देश बना। इकतीसवां सदस्य देश 2023 में फिनलैंड बना और बत्तीसवां नया सदस्य देश बना है 2024 में स्वीडन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भारत के किस संघीय क्षेत्र में चार जिले हैं, परंतु इन जिलों की सीमा एक दूसरे से नहीं मिलती है? Option A Chandigarh, option B Puducherry, option C Dadra Nagar Haveli, option D Andaman Nicobar. तो हमारा करेक्ट आंसर है पुदुचेरी। बात करेंगे पुदुचेरी की, तो पुदुचेरी भारत का एक ऐसा राज्य है जिसमें चार जिले हैं और चारों जिलों की लोकेशन अलग-अलग स्टेट्स में फैली है। पुदुचेरी की बात करें तो इसका पहला जिला है माहे, जो कहाँ स्थित है? केरल में। पुदुचेरी के नाम से इसका दूसरा जिला है पुदुचेरी, जो कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में। वहीं बात करें इसका तीसरा जिला है करिकाल, जो कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में। और इसका चौथा जिला है यमन, जो कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में। वहीं अगर बात करें हम कि एरिया वाइज भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो एरिया वाइज भारत का सबसे छोटा जिला है माहे। जिला है पुदुचेरी का, मगर स्थित कहाँ है? केरल में। वहीं वर्तमान सीएम है पुदुचेरी के आर रंगास्वामी, गवर्नर है सीपी राधाकृष्णन। हाईकोर्ट की बात करें तो मद्रास हाईकोर्ट। लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट भी एक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय दूध दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून, ऑप्शन बी 21 जून, ऑप्शन सी 26 नवंबर, ऑप्शन डी 25 जनवरी। तो हमारा करेक्ट आंसर है 26 नवंबर। राष्ट्रीय दूध 26 नवंबर को मनाया जाता है। भारत में अगर बात करें मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? वर्गीस कुरियन को। और वर्गीस कुरियन जी का बर्थडे 26 नवंबर को राष्ट्रीय दूध दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं बात करें कि अंतर्राष्ट्रीय दूध दिवस कब मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय दूध दिवस 1 जून को मनाया जाता है। दूध की प्रोडक्शन में भारत का स्थान है प्रथम। भारत में दूध की कमी को दूर करने के लिए वर्ष 1970 में एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था जिसका नाम है ऑपरेशन फ्लड। किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? एनडीडीबी द्वारा, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड द्वारा ये लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 1970 में, भारत में दूध की कमी को दूर करने के लिए। बात करें दूध अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो ये है करनाल, हरियाणा में। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया जाता है। वहीं आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि भारत में पहला योग दिवस कब मनाया गया। 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंगा हॉकी स्टेडियम कहाँ स्थित है? Orissa, option B Jharkhand, option C Chhattisgarh, option D Gujarat. तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए उड़ीसा।
भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम, हॉकी की बात कर रहे हैं हम, जिसका नाम है Birsa Munda international hockey stadium, जो कहाँ है? राउरकेला उड़ीसा में है। वहीं बात करें कि विश्व का और भारत का सबसे बड़ा cricket stadium Narendra Modi cricket stadium, जो कहाँ है? अहमदाबाद गुजरात में है। ठीक है जी, मुझे बताएंगे अहमदाबाद शहर किस नदी के किनारे स्थित है? कमेंट सेक्शन में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलयालम किस राज्य की राजकीय भाषा है? Option A Kerala, option B Andhra Pradesh, option C Tamil Nadu, option D Karnataka. तो हमारा करेक्ट आंसर है केरल। केरल का नया नाम है केरलम। केरल के वर्तमान में सीएम है पी विजयन। वहीं गवर्नर की बात करें तो मोहम्मद आरिफ खान। केरल वायु वालों का हाई कोर्ट है कोची में। वहीं अगर पूछें कि भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य, यानी कि पढ़ा लिखा राज्य कौन सा है? केरल है। और केरल की साक्षरता दर है 93.91%, या कई बार राउंड फिगर में आ जाता है 94%। ठीक है जी, जो राज्य पढ़ा लिखा होगा वहां साक्षरता दर भी क्या होगी? हाई होगी, सॉरी लिंग अनुपात भी हाई होगा। अगर पूछे सर्वाधिक सेक्स रेशो, लिंग अनुपात वाला राज्य भी कौन सा है, तो वो है केरल, जहां 1084 गर्ल्स हैं जो ली जाती हैं 1000 बॉयज के ऊपर। ठीक है जी, तो सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला राज्य भी कौन सा है? केरल। अगर वहीं पूछे जाए कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश, जिसकी भाषा कौन सी थी? तेलुगु। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गापुर स्टील प्लांट की स्थापना कब हुई, कहाँ हुई? न, option A Paschim Bengal, option B. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गापुर स्टील प्लांट की स्थापना कहाँ हुई? Option A Paschim Bengal, option B Jharkhand, option C Chhattisgarh, option D Orissa. तो हमारा करेक्ट आंसर है पश्चिम बंगाल। भारत में चार मुख्य स्टील प्लांट है। अगर बात करें दुर्गापुर स्टील प्लांट कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है, जिसकी स्थापना की गई है यूके की सहायता से। यूके आ जाएगा या फिर आ जाएगा ब्रिटेन की सहायता से। वहीं हम बात करें दूसरा स्टील प्लांट है राउरकेला, जो कहाँ है? उड़ीसा में है, जिसकी स्थापना की गई है जर्मनी की सहायता से। बोकारो स्टील प्लांट झारखंड में है, जिसकी स्थापना रूस की सहायता से की गई है। वहीं भिलाई, भिलाई है छत्तीसगढ़ में, जिसकी स्थापना रूस की सहायता से की गई है। ठीक है जी, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Gujarat, option B Rajasthan, option C Uttar Pradesh, option D Maharashtra. तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान।
बात करेंगे परमाणु ऊर्जा आयोग की, तो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना हुई है 10 अगस्त 1948 को, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। बात करें परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो इसके प्रथम अध्यक्ष हैं होमी जहांगीर भाभा। परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुई? तो विभाग की स्थापना 3 अगस्त 1954 को हुई और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ है? मुंबई में। हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा है? Option A Kanha national park, option B Hailey national park, option C Hemis national park, option D South Button national park. तो हमारा करेक्ट आंसर है हेली नेशनल पार्क। बात करेंगे हेली नेशनल पार्क की, तो ये भारत का पहला और पुराना नेशनल पार्क है जिसकी स्थापना 1936 में हुई, ठीक है, जो कहाँ है? उत्तराखंड के चमोली जिले में है। बात करें वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया है 1973 में। क्यों आया था, इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था देशों में बाघों के संरक्षण को बढ़ावा देना, जिसकी शुरुआत 1 अप्रैल 1973 में इंदिरा गांधी के द्वारा की गई। सबसे बड़ा नेशनल पार्क हम की अगर हम बात करें तो वो है हेमीज नेशनल पार्क। वहीं अगर हम बात करें कि सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नेशनल पार्क कौन सा है, तो वो भी है हेमीज नेशनल पार्क। और विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है 29 जुलाई को। बात करें कान्हा नेशनल पार्क, ये कहाँ है? ये है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, सॉरी मध्य प्रदेश में। हेमीज नेशनल पार्क सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित और सबसे बड़ा नेशनल पार्क। वहीं साउथ बटन नेशनल पार्क भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके जी, हैव अ नाइस डे।